हेलो फ्रेंड्स, झारखंड में एक कमाल की न्यू वैकेंसी आई है फ्रेंड, आपको ज़रूर से ज़रूर ये पसंद आएगा। देखिए झारखंड न्यू वैकेंसी 2023, झारखंड न्यू वैकेंसी 2023 चपरासी या आदेशपाल की वैकेंसी है फ्रेंड। और ये सरकारी परमानेंट जॉब है फ्रेंड, सरकारी भी है और परमानेंट जॉब भी है। तो ये किस ज़िले से आई है ये इंपॉर्टेंट नहीं है फ्रेंड, क्योंकि देखिए आप झारखंड के किसी भी ज़िले से हैं, आप लोग आप अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी ज़िले से आवेदन कर सकते हैं। और योग्यता देखिए फ्रेंड, टेंथ पास रखी गई है या फिर इसके समकक्ष, तो आप लोग टेंथ तो किए ही होंगे ज़रूर से ज़रूर, तो आपके लिए ये वैकेंसी है। तो पूरी डिटेल इस वीडियो में बताई जाएगी। ये बिल्कुल न्यू वैकेंसी है फ्रेंड, झारखंड के के तरफ से निकल के आ रही है। तो चलिए देखते हैं किस ज़िले से निकाली गई है। लेकिन मैंने पहले भी बोला कि आप लोग किसी भी ज़िले से हैं, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो ये वीडियो झारखंड के किसी भी ज़िले से आप लोग बिलोंग करते हैं, सबके लिए है। तो चलिए देखते हैं क्या है पूरी डिटेल नोटिफिकेशन। वीडियो शुरू करने से पहले आप अगर आप हमारे telegram group Jharkhand job notification में ज्वाइन नहीं हुए हैं तो जल्द से जल्द ज्वाइन कर लें, क्योंकि बहुत सारे जॉब इन्फॉर्मेशन के मैं वीडियो नहीं बना पाता हूं, तो telegram group के माध्यम से आप सभी को इन्फॉर्म कर दिया जाता है। तो जल्द से जल्द ज्वाइन कर लें। देखिए 132 मेंबर थी, अभी 160 मेंबर हो गए हैं। इसी तरह जल्द से जल्द सभी को अपने फ्रेंड्स को जोड़ें, खुद भी जुड़ें और अपने फ्रेंड्स को भी जोड़ें, ताकि किसी भी कोई भी छोटी या बड़ी जॉब अपडेट हो आप आपका मिस ना हो जाए, तो आप सभी को पता चल जाए, सबसे पहले यहीं पे पता चलेगी आपको। तो चलिए देखते हैं पूरी ऑफिशियल नोटिफिकेशन। तो देखिए फ्रेंड, ये वैकेंसी जो निकल के आ रही है व्यवहार न्यायालय देवघर की तरफ से निकल के आ रही है। विज्ञापन संख्या एक ऑब्लिक दो हज़ार तेईस। देखिए व्यवहार न्यायालय देवघर में रिक्त पदों पर सीधी नियुक्ति हेतु योग्य उम्मीदवार से विहित विहित पत्र में स्वहस्त लिखित आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। रिक्तियों की जो विवरणी है फ्रेंड यहाँ पे दिया हुआ है, तो देखते हैं कौन कौन सी वैकेंसी है यहाँ पे। सबसे पहले यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, देखिए सबसे पहले Peon यानी यानी कि चपरासी या फिर आदेशपाल की वैकेंसी है। टोटल जो जनरल कैटेगरी से है, अनरिजर्व कैटेगरी से है, वो ग्यारह सीट है। अनुसूचित जाति यानी कि एससी कैटेगरी से पाँच सीट है। अनुसूचित जनजाति यानी एसटी कैटेगरी से कोई भी सीट नहीं है यहाँ पे। पिछड़ा वर्ग बीसी टू में चार सीट है और बीसी वन में सात सीट है, सात सीट है। और देखिए ई डब्ल्यू एस के लिए तीन सीट है, टोटल मिला के तीस सीट हो जाती है फ्रेंड। इसके बाद देखिए ट्रेजरी सरकार या फिर ट्रेजरी मैसेंजर की पोस्ट पे केवल देखिए बीसी वन कैटेगरी में एक सीट है और टोटल एक ही सीट है। इसके बाद देखिए दफ्तरी में एक सीट जनरल के लिए है और टोटल एक ही सीट है। देखिए इसके बाद चौथे नंबर पे रात्रि प्रहरी, मतलब जो रात्रि प्रहरी की वैकेंसी है उसमें देखिए सामान्य यानी जनरल अनरिजर्व कैटेगरी में दो सीट है और एक सीट बीसी वन कैटेगरी से है, टोटल तीन सीट है। इसके बाद देखिए चालक स्थापना दो सीट है अनरिजर्व कैटेगरी में और एससी कैटेगरी में एक है, एसटी कैटेगरी में एक है, बीसी वन कैटेगरी में एक है, टोटल पाँच सीट है।
इसके बाद देखिए छठे नंबर पे चालक, ग्राम न्यायालय में चालक की पोस्ट पे वैकेंसी है, एक सीट है अनरिजर्व कैटेगरी में और टोटल एक ही सीट है। तो देखते हैं कि फ्रेंड जो जो ये सब वैकेंसी है इसमें क्या शैक्षणिक योग्यता रहने वाली है, क्या वेतनमान दिया जाएगा, वो सभी देखेंगे अभी। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। सबसे पहले नंबर पे जब बात कर लेते हैं फ्रेंड, Peon और या चपरासी जो ग्रुप डी की पोस्ट है उसमें जो वेतनमान रहने वाली है वो अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ तक रहने वाली है। लेवल वन की वैकेंसी है। देखिए योग्यता देखिए दसवीं मैट्रिक उत्तीर्ण या फिर समकक्ष, मतलब आपको दसवीं पास है तो आप लोग एलिजिबल है। और देखिए भर, जो भर्ती का तरीका होगा फ्रेंड वो देखिए स्क्रीनिंग टेस्ट एवं साक्षात्कार। पहले एक स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, मतलब जिसमें कि जो बहुत सारे कैंडिडेट होंगे उसको छांटा जा सके, और इसके बाद काउंसलिंग साक्षात्कार साक्षात्कार होगा, इंटरव्यू हो सकता है। देखिए इसके बाद देखते हैं दूसरे नंबर पे जो ट्रेजरी सरकार या ट्रेजरी मैसेंजर ग्रुप डी की पोस्ट पे है, तो इसमें देखिए जो सैलरी है सेम है अठारह हज़ार से लेके छप्पन हज़ार नौ सौ तक। इसमें भी दसवीं पास या फिर समकक्ष चाहिए और इसमें भी देखिए स्क्रीनिंग टेस्ट एवं साक्षात्कार लिया जाएगा। इसके बाद देखिए तीसरे नंबर पे दफ्तरी जो ग्रुप डी की ही पोस्ट है, इसमें भी सेम ग्रुप डी के जितने भी है फ्रेंड वेतनमान सभी का सेम है। और देखिए इसके इसमें जो दसवीं दसवीं पास चाहिए या फिर समकक्ष एवं इस क्षेत्र में तीन वर्ष का कार्य अनुभव चाहिए। तो इसलिए मतलब इस अगर रात्रि प्रहरी का आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको तीन साल का इसका कार्य अनुभव होना चाहिए। और यहाँ पे देखिए तथा कार्य विशेष में प्रशिक्षित होना चाहिए। गृह आरक्षी ख्यात सुरक्षा संस्था के अभ्यर्थी को प्राथमिकता दी जाएगी। इसके बाद देखिए भर्ती का जो तरीका होगा, उपयुक्तता हेतु स्क्रीनिंग टेस्ट एवं साक्षात्कार लिया जाएगा। इसके बाद देखिए चालक जो है ग्रुप सी की पोस्ट है फ्रेंड, इसमें देखिए उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ तिरसठ हज़ार दो सौ पर मंथ दी जाएगी। और यहाँ देखिए दसवीं पास इसमें भी चाहिए या फिर समकक्ष और तथा एल एम भी का लाइसेंस धारक होना चाहिए। और देखिए इसमें जो मतलब भर्ती का जो तरीका है ड्राइविंग रूल के अनुसार स्क्रीनिंग टेस्ट होगा। इसके बाद देखिए फ्रेंड क्या क्या टर्म एंड कंडीशन रखी गई है इसमें। देखिए उम्मीदवार जो है भारत का नागरिक हो, मानसिक शारीरिक रूप से स्वस्थ हो, नैतिक चरित्र अच्छा हो एवं किसी आपराधिक आचरण वाले किसी मामले में वांछित या सजा याफ्ता न हो तथा वैवाह विवाहित होने की स्थिति में उनका एक से अधिक जीवित पत्नी या पति ना हो। इसके बाद देखिए दूसरे नंबर पे जो पाँचवें नंबर पे टर्म एंड कंडीशन लिखी हुई है, देखिए अनुसूचित जाति या जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग या फिर दिव्यांग एवं आर्थिक रूप से कमजोर ईडब्ल्यूएस हेतु झारखंड सरकार द्वारा मान्यता एवं मान्य एवं निर्धारित अद्यतन आरक्षण नियम लागू होंगे। आरक्षण का दावा करने वाले उम्मीदवार का आरक्षण संबंधी प्रमाण पत्र सक्षम पदाधिकारी द्वारा निर्गत होना चाहिए। मतलब अगर जैसे कि कोई भी अगर मान लिया जाए अदर स्टेट का अप्लाई करते हैं तो उन्हें ये सब जो रिजर्व सीटें हैं जो पिछड़ा वर्ग या एस सी एस टी सब का, तो वो लोग इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। जो जनरल की सीटें हैं उसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद देखिए छठे नंबर पे सरकारी नियमानुसार पद आरक्षित हैं। महिला, दिव्यांग एवं खेलकूद कोटा के संदर्भ में नियमानुसार क्षैतिज आरक्षण का लाभ मान्य होगा। इसके बाद देखिए सातवें नंबर पे जो एज लिमिट की बात कही गई है तो आप लोग इसको पढ़ सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पे आठवें नंबर पे अपनी उम्र, शैक्षणिक एवं वांछित वांछित योग्यता से संबंधित प्रमाण पत्र की स्व अभिप्रमाणित प्रति एवं आरक्षित वर्ग के आवेदक आरक्षण से संबंधित प्रमाण पत्र की स्व अभिप्रमाणित प्रति आवेदन के साथ अवश्य संलग्न करेंगे। मतलब फ्रेंड जो नीचे में एक फॉर्मेट दिया हुआ है यहाँ पे नीचे देख सकते हैं आप लोग, एक आवेदन पत्र का प्रारूप क दिया है और एक नीचे में आवेदन पत्र का प्रारूप ख होगा। तो देखिए ये दोनों को भर के और जितने भी आपके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है, यानी कि आपका शैक्षिक प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र और जो भी कुछ अगर एक्सपीरियंस है तो वो वो सब प्रमाण पत्र सभी इसमें इसका जेरोक्स सेल्फ अटेस्टेड के साथ अटैच करेंगे इसमें। और अभी देखिए और भी अभी बहुत चीज़ बाकी है अभी जानना आप सभी को। देखिए देखिए जो टर्म एंड कंडीशन है यहाँ पे, तो यहाँ बोला गया है उम्मीदवार अपना स्वहस्तलिखित आवेदन पत्र, प्रवेश पत्र देवनागरी लिपि में प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश देवघर को संबोधित करते हुए विहित प्रारूप में अधोहस्ताक्षरी के कार्यालय में दिनांक बीस दो दो हज़ार तेईस, यानी कि ये लास्ट डेट आपका रहने वाला है फ्रेंड, बीस फरवरी दो हज़ार तेईस के अंदर तक स्वयं या निबंधित डाक या स्पीड पोस्ट द्वारा कार्य दिवस को प्राप्त साढ़े दस बजे से शाम पाँच बजे तक जमा कर सकते हैं। इसमें फ्रेंड देखिए निबंधित डाक के माध्यम से या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से या फिर हाथों हाथ भी लिया जाएगा। फ्रेंड यहाँ पे शायद देखिए नीचे लिखा हुआ था कहीं पे, देखिए आवेदन यहाँ पे भेजने का जो पता है निबंधित डाक या स्पीड पोस्ट या हाथों हाथ भी जमा कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे इसके बाद देखते हैं आगे, तो आप लोग समझ गए होंगे कि कैसे और कहाँ पे करना है। देखिए ये एड्रेस है, प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश देवघर को संबोधित करते हुए विहित प्रपत्र में, तो मतलब यही एड्रेस पे आपको देना है जाके, या पे स्पीड पोस्ट पे भेजिए या निबंधित डाक से। इसके बाद देखिए आवेदन आवेदक आवेदन पत्र के साथ तीन अद्यतन पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ संलग्न करें, मतलब तीन फोटो आपको देना होगा इसमें। देखिए इसके इसमें जो है जिसमें एक आवेदन पत्र पर, दूसरा आवेदन पत्र पर सटा, दूसरा प्रवेश पत्र पर, देखिए यहाँ पे दो नीचे में एक आवेदन पत्र है और एक प्रवेश पत्र है, वो दोनों में सटा रहना चाहिए। तीसरा अतिरिक्त होगा। स्व पता लिखा लिफाफा पच्चीस सेंटीमीटर गुना ग्यारह सेंटीमीटर प्रवेश पत्र निर्गत करने हेतु जिस पर चालीस रुपये का डाक टिकट सटा हुआ हो, आवेदन पत्र के साथ संलग्न हो। मतलब फ्रेंड देखिए यहाँ पे जो नीचे में आपको ये फॉर्मेट दिख रहा होगा, यहाँ पे ये दूसरा दूसरा नंबर का वाला देखिए प्रवेश पत्र लिखा हुआ है यहाँ पे देख सकते हैं। इसको आपको भर के भरना है। और यहाँ पे देखिए बहुत सारा चीज़ देखिए नीचे में यहाँ पे ये जैसे ये आपको उधर से लिख के दिया जाएगा, आपको सिर्फ ये भर भरना है, अपना नाम भरना है, पिता या पति का नाम भरना है, पत्राचार का पता भरना है। और देखिए इसके बाद ये भी ऑफिस की तरफ से भरा जाएगा, कार्यालय द्वारा भरा जाएगा, ये भी उसी के तरफ से भरा जाएगा। ये सब आपको सिर्फ ये वाला भरना है। और इस इसको जो खा एक खाली लिफाफा भी डालना है उसमें उसमें चालीस रुपये का डाक टिकट होना चाहिए, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, ताकि उधर से आपको ये जो नीचे में एडमिट कार्ड का फॉर्मेट है उसको भर के आपको भेज सके, क्योंकि अपना पैसा तो वो नहीं खर्च करेंगे, तो आपको ही देना होगा उसका चालीस रुपये का डाक टिकट यहाँ पे लिखा हुआ है। इसके बाद देखिए महत्वपूर्ण निर्देश, आवेदन पत्र के प्रपत्र क एवं ख को प्रारूप के पृथक पन्नों में आवेदन के साथ संलग्न करें। मतलब दोनों को अलग अलग पेज में प्रिंट आउट निकालें, ताकि दोनों एक होता है कि आगे कर लिए पीछे कर लिए, ऐसा नहीं करना है, दोनों को अलग अलग पन्नों में आपको प्रिंट आउट देना है। देखिए प्रपत्र क के प्रारूप को हिंदी से भरें, तो जो पर जो क है फ्रेंड उसको हिंदी से भरना है, जो स्व हस्तलिखित एवं स्व हस्ताक्षरित हो। आवेदक आवेदक प्रपत्र ख को स्व हस्तलिखित प्रति में आवेदन के साथ संलग्न करें। प्रपत्र ख की कंडिका चार और पाँच को छोड़कर अन्य कंडिकाएँ आवेदक स्वयं भरें। आवेदन पत्र का प्रारूप देखिए इस वेबसाइट से आपको ये ये फॉर्मेट मिल जाएगा। देखिए ये जो फॉर्मेट है ये मैं ऐसे telegram group में भेज दूंगा, वहाँ से आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। देखिए ये वाला जो क है इसको अपने से भरना है आपको, और नीचे में ये जो है ख है। इसके बाद देखते हैं क्या बोला गया है। देखिए आवेदकों को व्यवहार न्यायालय देवघर में आवेदन पत्र प्राप्त होने के अंतिम तिथि तक वांछित शैक्षणिक योग्यता प्राप्त करना अनिवार्य होगा। उम्मीदवार एक आवेदन पत्र पर केवल एक ही पद के लिए अप्लाई कर सकेंगे मतलब। और देखिए उपरोक्त वांछित सूचनाएं, ये सब फ्रेंड आपको आपको नोटिस मतलब करने के लिए मतलब इंपॉर्टेंट उतना नहीं है, लेकिन आप लोग पढ़ लीजिएगा ताकि आपको कोई तरह का दिक्कत ना हो सके। यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेके इसको पढ़ सकते हैं। जो जो बताना बताया जाना था वो बता दिया मैंने, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें थी। और देखिए फ्रेंड जब भी भेजिएगा तो लिफाफे के ऊपर देखिए, लिफाफे के ऊपर विज्ञापन संख्या एक ओब्लिक दो हज़ार तेईस लिख दीजिएगा। आवेदित पद का नाम, किस पद के लिए आप आवेदन कर रहे हैं एवं श्रेणी किस कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हैं, बड़े बड़े साफ अक्षरों में लिखा जाना आवश्यक है, तो इसको आप लोग लिखना मत भूलिएगा। और देखिए बाकी मैंने जितनी भी जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें थी जिसमें ध्यान देने योग्य बातें वो बता दिया है। फिर भी आप लोग अगर जो कुछ पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। पूरी पीडीएफ आपको telegram group Jharkhand job notification में मिल जाएगी। चलिए तो वीडियो को यहीं पे अंत करते हैं। वीडियो को खूब से खूब शेयर करें ताकि सभी को इस वैकेंसी के बारे में पता चल सके। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। तो I hope हम आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you for watching the video.